जब नाव मैं मलिक आप सब कर सौगत करता हूं आज हम जानेंगे कि अगर हमारे लगन में पांच नंबर लिखा है या हमारे चंदर देवता जिस घर में बैठे हैं वहां पांच नंबर लिखा है तो हमारे सौभाव कैसा हो का आएज जानेंगे अब पांच नंबर का मतलब वहा सेंग राशी अब सिंग राशी के जातक कैसे होते हैं सिंग राशी के जातक स्वतंत्र विचार धानावाले इनका जो उपरी शरीर होता है अपर बॉड़ी पार्ट यह जादा डॉलेंट होता ह होता है जाए स्रॉंग होता है हृश्ष्ष्ष्ष्ष्ट होता है गये से सिंग होता है जी इनका अपर बी पार्ड़ होता है गिर भी जिया वो ह मुझत सोच उची रापते हैं किसी कार रे को ठाल ने उसको पूरे किए बिना रुखते हैं ओंस यही होता है कि एक लक्ष अद्धर होमार थोड़े आलसी हो जाते हैं के कारे तो पूरा कर दें लेकिंगा कारे संवाब हो जाता है उसके अब शेर केसा होता है, शिकार करा, जब खा लिया, तो फिर आलसी हो गए, बहुत दोस्त होते हैं लगों के, लेकिन उन्हों को अच्छा लगता है अकेला रहना, निया इशीर होते हैं, थोड़े शक्की सभाव के भी होते हैं, मैरिट लाइफिंग की सुखद होती है, जिसका खाते हैं, उसके प्रती समर्पित होते हैं, जिससे जुड़ते हैं, सदैव उसकी भराई के बारे में सोचते हैं, अगर ये लोग हायर पोस्ट पे हैं, तो इन लोगों को बहुत फेम मिलती है, बहुत हज़द मिलती है, सरकारी नोकरी इन लोगों के लिए बेस्ट माने गए अगर ये लोग सरकारी नोकरी पे उच्च पदस्त है तो इसको बहुत हजज़़ा विलेगा बहुत मान सम्मान मिलेगा अब देखते हैं इनकी कमिया जानते हैं थोई एक तो हमने ये जाना कि काम के प्रती ये लोग बात होने के बाद थोड़ा आलसी हो जाते हैं यह बहुत कुरूधी भी होते हां इनको लगता है कि सिर्फ इनकी सोची सही है बागी किसी की सोच सही हिनihat ये इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है बहुत जाला डिस्सिप्लेंट होता है जो घर में भी ये लोग जो डिस्सिप्लेंट एक अनुशासन बना के रखते हैं वो कई बार लोगों पे हावी होने लग जाता है सब को अपने अंडर लेके चलना चाहते है दूसरों की कभी नहीं सुनते है इनकी ये जो कमिया है ये अच्छाईयों को कभी-कभी दबा देती है आप एक स्वतंत्र विचार धारा के हैं लेकर आप हैं भी तो सुसाइटी में आप लोगों के बीच भी तो रहते हैं कैसे आप किसी को ये सोचते हैं कि हमेशा आपके अंडर रहे के काम करें दूसरों की भी नहीं सुनते है मैं चाहता हूँ कि इतनी अच्छाईयों के बावजूद भी अगर आप में ये कमिया है इन कमियों को दूर करिए बहतर इंसान बनिए सुसाइटी के लिए अच्छा है चाहता हूँ